करेंगे बीजापूर की जैसे के हम सभी को पता है कि केड़नैप कर लिया गया थे यासे एक इंजिनियर और एक राज मिस्त्री लेकिन अब इसकी पतनी अबूज माड के जंगलों में पहुच गई है और अपने केड़नैप पती की रिहाई की मांग कर रही है तो नकसलियों से रिहाई की गोहार लगा रही है ये पतनी जो अबूज माड के जंगलों में पहुच गई है तो केड़नैप इंजिनियर की ये पतनी है जो जंगलों में गई है और नकसलियों से पती की रिहाई की गोहार लगा रही है कि उसके पतनी को छोड़ दिया चाए आपको बता दे क कि नक्सलियों ने इंजिनियर को अकवा किया था अबूज माड के जंगलों में बंदग बना कर रखा हुआ है इस एंजिनियर को तो तीन महिने में दूसरा इंजिनियर है जो कि अगवा किया गया है नक्सलियों के जरिये और बहुत उमीद है कि आज ये अगवा इंजिनियर पत्नी पहुची है अबूज माड के जंगल में और नकसलियों से गोहार लगा रही है कि उसकी पती को रिहा कर दिया जाए अपनी दो मासूम बच्चों का हवाला देते हुए यह पत्नी जंगलों में पहुची है और गोहार लगा रही है नकसलियों से कि उसके पती को छोड़ दिया जाए तो तीन माइने में दूसरा इंजिनियर है जिसको अगवा किया गया है और आज उम्मीद की जा रही है कि अगवा इंजिनियर रिहा हो सकता है इसे पहले भी हमने देखा कि जो पत्नी है उसने एक वीडियो बनाया था और वीडियो में अपने बच्चों को भी रख कर गोहार लगा रही थी रो रही थी और नक्सलियों से कह रही थी कि मेरे पती को छोड़ दो मेरे पती नर्दोश है और ऐसे में अब खुद ही जंगलों में ये सासी पत्नी पहुच गई है और गोहार लगा रही है और इस पुरी खबर पर हमारे साथ रायपूर से आदित नामदेव जो हैं जुड़ गए हैं हमारे स्टेट अडिटर उनसे हम बात करेंगे एक बार फिर से एक महिला की शक्ती सामने आई है अपने पती को रिहा करवाने के लिए पहुच गई है जंगलों में क्या कहेंगे आप आदिते जी अगर आप सुन पा रहे हैं हम आपसे दुबारा संपर्क करते हैं और यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि एक पत्नी की जो शक्ती है एक बार फिर से मिली है और नक्सलियों से सीधे संपर्क सादने के लिए अबूज माड के जंगलों में पहुच गई है किड़न अप इंजिनर की पत्नी और यहां पर अपने पति की रहाइप की गोहार लगा रखी है तो मासूं बच्चों का हवाला दे कर गोहार लगा रही है त्ससे पहले एक विजिए ऑनाया था तब उसमें पत्नी ने गोहार लगाई थी कि मेरे पति निर्दोष है मेरे पती को छोड़ दी जाए और फिर से उनकी पास चलते हैं और तमाम जानकारी लेते हैं तो आदिते जी हमने देखा कि एक पत्नी की श्रक्ती एक बार फिर से देखने को मिली है कि सीधे जंगलों की तरफ रुख करते हुए सीधा सीधा जो है एक कॉन्टाक करना चाहती है नकसलियों से और कहना चाहती है हाँ मेरे पती को छोड़ दें क्या कुछ कहेंगा देखें नकसलियों की टैक्टिक्स रहती है टैक्टिक्स यह कहती है साफ तोर पर कि किसी भी इंसान को आप अपरेंट कर लीजे उससे शर्ते रखी है उसके सामने ये जो अशोक पवार जिसका किड्नेप किया गया था इंदरावती नदी के किनारे जो पूल बन रहा है इसके पूल की अपयोगिता समझिये ये पूल वो पूल है जो आजादी के बाद इंदरावती नदी के उस पार का एरिया आज भी जिला प्रशाशन से नहीं जुड़ प बनने के बाद वहां के सैक्ड़ों गाओं जो है वो जिल्ला प्रशाशन से जुड़ जाएंगे लेकि नक्सली नहीं चातेगी पुल तयार हो अब वो पुल जो इंजिनियर बना रहा था उसको आपरेंट करके ले जाया गया और कहीं न कहीं देखे चुकि वो सरकारी करमचार और कुछ पत्रकार भी उनके साथ हैं सोनल नाम है उसकी पत्नी का अभुजमाड के सारे देखे यह घटना वही थी वह वह जो नारायन्पूर के रास्ता अभुजमाड होकर जो रास्ता जाता एंद्रावती की तरफ वहां से उस गाउं से होकर वह घोर नक्सल प्रवाईत लाके जंगल में है वो फिलहाल और सोनी सोडी जो समाजी कारे करता है उसके भी उन्होंने वो किया है कि आप मदद करिए मेरी पत्ती को छोड़ाने में कल भी उसने जो वीडियो जारी किया था उसमें बहुत साफ उसने कर दिया था कि हम लोग यहां पर छोड़के चले जाए हैं देखिए पूरा ब्लेम गेम होता है आपको इस तरह से मनोवेग्यानिक रूप से आपको प्रभाव डालने की कोशिश होती है नकसली विचारधरा से प्रेलित करने की कोशिश होती कि सरकार के साथ आप मत रहिए आप नकसली जो बोल रहा है वो बात आप मानिए तो दिया जाए तो यह नकसली को इसके पहले भी आपको याद है एक श्रीनगर का एक जवान जिसको किड्नैप किया गया था सियार पीफ के उस समय भी यही हुआ था कुछ पत्रकार गये थे वहाँ जना दालत लगाए गई और उसे माफी मंगवा के छोड़ दी गए तीस बार भी यही होगा पत्नी ने साफतर पर कह दिया है उस इंजिनियर से भी वही कुबल नामा लिया जाएगा कि मैं इसके बाद इस पूरे बस्तर में कह भी नहीं आऊँगा ना कोई सरकारी काम में काम करूँगा साथ दूँगा तो उसको छोड़ दिया जाएगा तो वही चीज इंजिनियर की पत्नी अबूज माड के जंगलों में पहुच गई है जहां पर उनके साथ कुछ सामाजिक कार्यकरता और मीडिया कर्मी भी है और यहां पर वो डारेक्ट जो है बात करना चाहती है नक्सलियों के साथ और कहना चाहती है कि पती को छोड़ दिया जाएगा तो मतुलब को छोड़ी जः मेरा पती जिनो से पंदा में है काम करने कै जये महां पक गाओ घुम्हाल ऋप्से मले के कैह है, जो फ़ार जिएक बच्ची पढ रहे है बच्शी चोड़ी है में मुखंदाब डाएम कि फर झराफे, कर चाहती है